केंद्र सरकार द्वारा आज संसर्थ भवन में अंत्रिम बजट पेस कर दिया गया इस बजट में फूरा मेमोरेंडम लोग समाचुनाव को देखते ही रखा गया है केंद्र सरकार के वित्र मंत्री प्यूस गोयल ने आज संसर्थ भवन में राष्ट पती के अभी भाशन के बाद अंत्रिम बजट पेस किया इस बजट में टैक्स को लेकर काफी राहत दी गई है वहीं किसानों को लेकर भी राहत दी गई है इस बजट को लेकर मैंपरी जनपद में राजनीतिक बाजार गर्म रहा आम जनता में भी चर्चाओं का विसे जारी रहा पूरे बजट को लेकर मैंपरी के जनता की क्या रा बढ़िया नहीं को लोग सब्सक्राइब को बहुत बढ़िया वजट किसानों के बात हुई और इसमें किसानों का बहुत धाला होगा जो मजट में आया है कि सह जार रुबवाए, साल का जो किसानों के खाते में जाएगा, उस से किसानों को लाप मिदेगा. क्या लगता है पास में ही 2019 का इलेक्शन भी है उसको देखते हुए कुछ बजट इन लोगों ने फादित किया है किसानों को इत के लिए ऐसा नहीं है क्योंकि यह सरकार जो है किसानों के हित की बात पहले भी कर रही थी अभी भी कर रही है आपकी नजर में यह 2019 का बजट करने वाली है एक फर्वरी को वित्तमंद्री को किन-किन चीजों को ध्यान में रखते हुए इस बजट को प्रेश करना चाहिए क्या आपका सुझाओ कहता है कि चुनाभी वर्ष में चुके मई में फिर से सरकार बननी है इसलिए गवर्मेंट बजट न मना के इंट्रिम इसलिए इंट्रिम बजट में कोई बहुत जादा फेर बदल नहीं रहता 99 परसेंट वही बजट रहता है जो पिछले साल का होता है तो इसमें कोई चेंज की मुझे उम्मीद नहीं है कि सरकार करेंगी आपके सुझाओं से टेक्स में या और किसी चीज में सरकार को को कोई क कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो